ब्राडवे तोहडे विदेश जान दे सुपने अनुदेवेगा हकीकत दी उडान साथ फिर दो तरह के केस होते हैं वो दोनों चीज़ों के लिए अलर्ट हो जाएं पहली चीज़ होती है उनकी डॉकुमेंट्स की वेरिफिकेशन हो सकती है जिसमें खास कर उनकी फिनेंशिल वेरिफिकेशन फंड्स की वेरिफिकेशन सो अपने bank को alert कर दे, manager को alert कर दे कि भाई तुझे verification आ सकती है, उसका reply कर देना, नहीं तो बच्चे ऐसी refusal हासिल कर रहे हैं, जहां पर bank manager ने या bank ने embassy की inquiry को answer नहीं किया, ठीक है जी, और इसके कारण आपका loss हो गया, और second जो चीज है आपके employer, जो आपने experience डाला है, उस employer से भ जो हो जाता है, वो हो जाता है interview case, जिसके अंदर आपको फिर interview की appointment आती है, और उसे अंदर फिर आपसे interview conduct किया जाता है, तो चाहे आपकी university ने interview लिया था या नहीं लिया था, वो अलग बात थी, लेकिन अपने interview की जो practice है, वो जारी रखें result आने तक, it is pretty much important, अपने doubts को और ज्यादा clear करते रहें, अपने communication को और ज्यादा साफ करते रहें, यह जो issue है, यह interview का 10% तक की रहा जाता है, document verification, definitely 20% student से plus की हो रही है, 70% student को result अपने time से मिल रहे हैं, but 70% वाली category में mind fit ना करें, अपने mind को 30% वाले bracket में रखें, जिसके बारे में मैंने यह important ली चीज़े बत आप से share करता रहूँगा, और September intake जो बच्चे मिस कर चुके हैं, वो अभी भी October और November intake Broadway के साथ पकट सकते हैं, with और without आइलेट्स और साथ में spouse जा सकता है, इस opportunity को मिस ना करें, तुरित Broadway की team से contact करें, अपनी application चलाएं, नहीं चलाना चाहते हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक् मिस ना करें, थांक यू